SUROM KI MALLIKA SUBBALAKSHMI। शास्त्रीय संगीत के क्षेत्र की दिग्गज गायिका एम एस सुब्बुलक्ष्मी पहली ऐसी भारतीय महिला थी जिन्हें आज से लगभग 50 साल पहले 1966 में संयुक्त राष्ट्र संघ के मंच पर प्रस्तुति देने के लिए आमंत्रित किया गया था, जो अपने आप में बड़े गौरव की बात थी। उन्होंने वहां अपनी प्रस्तुति से ऐसा समा बांधा कि सुनने वाले मंत्रमुग्ध हो गए। इनका पूरा नाम मदुरै षण्मुख वडिवु सुब्बलक्ष्मी था, लेकिन संगीत की दुनिया में इन्हें एम एस सुब्बुलक्ष्मी के नाम से जाना जाता है। इनका जन्म 16 सितंबर 1916 को तमिलनाडु के मदुरई शहर में हुआ था। इनका पालन पोषण संगीतमय वातावरण में हुआ। छोटी उम्र में ही इन्होंने संगीत की शिक्षा ग्रहण की। मात्र 10 वर्ष की आयु में इनका पहला रिकॉर्ड जारी हुआ। कर्नाटक संगीत की शिक्षा इन्होंने सेमनगुड़ी श्रीनिवास अय्यंगर के संरक्षण में पाई। उसके बाद उन्होंने पंडित नारायण राव व्यास से हिंदुस्तानी संगीत सीखा। इन्होंने डॉक्टर नेदुनुरी कृष्णमूर्ति से संस्कृत और तेलुगु की शिक्षा भी ग्रहण की। इन्होंने कई फिल्मों में अभिनय भी किया। सन 1945 में बनी फिल्म मीरा में उनकी भूमिका काफ़ी यादगार रही। इन्होंने हिंदी, बंगाली, पंजाबी, तमिल, मलयालम आदि अनेक भारतीय भाषाओं में गीत भी रिकॉर्ड किए। सन 1940 में इन्होंने सदाशिवम से विवाह किया। इन्होंने विश्व के अनेक नगरों व देशों जैसे लंदन, न्यूयॉर्क, कनाडा तथा अन्य बहुत से स्थानों पर कार्यक्रम प्रस्तुत किए। इन्होंने भज गोविंदम, विष्णु सहस्त्रनाम और वेंकटेश्वर सुप्रभातम समेत सैकड़ों भजन गाए हैं। जब सुब्बुलक्ष्मी राष्ट्रपिता का प्रिय भजन वैष्णव जन तो तेने कहिए जो पीर पराई जाने रे गाती तो एक विशेष प्रकार का जादू सा श्रोताओं पर छा जाता था। महात्मा गांधी कहते थे कि यदि सुब्बुलक्ष्मी गीत के बोलों को बिना गाए उच्चारित भी करे तभी किसी और के गायन के बजाय उन्हें वह ज़्यादा सुरीला लगेगा। जवाहरलाल नेहरू भी उनके गायन पर काफ़ी मोहित थे। उन्होंने सुब्बुलक्ष्मी को संगीत की रानी बताया। लता मंगेशकर ने उन्हें तपस्विनी कहा। उस्ताद बड़े गुलाम अली खान ने उन्हें सुस्वर लक्ष्मी पुकारा और किशोरी अमोनकर ने उन्हें आठवां सुर कहा, जो संगीत के सात सुरों से भी ऊंचा है। कर्नाटक संगीत का सर्वोत्तम पुरस्कार संगीत कलानिधि प्राप्त करने वाली वह देश की पहली महिला थी। इसके अलावा इन्हें देश विदेश के कई पुरस्कारों से नवाजा गया है।
उन्नीस सौ चौपन में पद्म भूषण, 1956 में संगीत नाटक अकादमी सम्मान, 1968 में संगीत कलानिधि, 1974 में रेमन मैग्सेसे पुरस्कार, 1975 में पद्म विभूषण, 1988 में कालिदास सम्मान, 1990 में इंदिरा गांधी राष्ट्रीय एकता पुरस्कार और सन उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारत रत्न से इन्हें सम्मानित किया गया है। 11 दिसंबर 2004 को सुरों की मल्लिका सुब्बलक्ष्मी 88 वर्ष की आयु में दुनिया को अलविदा कर चुकी है। अब वह हमें, हम सबके बीच नहीं है, लेकिन शास्त्रीय संगीत की दुनिया में देश का नाम रोशन करने वाली इस महागायिका को संगीत के क्षेत्र में दिए गए योगदान के लिए सदियों तक याद किया जाएगा।